हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में छत्तीस साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी डीप नेक पर। तो सबसे पहले कटिंग करने के लिए अस्तर के कपड़े को हम इस तरीके से यहाँ पर फोल्ड करके रख लेंगे। नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लेंगे। इसके बाद टोटल लेंथ लेनी है, तो जितना भी आपको तैयार रखना है लंबाई, उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आप लीजिएगा। टोटल लंबाई रखी है साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे तैयार रखनी है इसकी। और डीप नेक के अकॉर्डिंग शोल्डर का मेजरमेंट रखा है साढ़े पाँच इंच, आर्म होल लिए हैं मैंने पौना छः इंच। तो इस तरीके से यहाँ पर शोल्डर एंड आर्म होल के लिए लाइन ड्रॉ कर दी है। अब हमें चेस्ट का चौथा भाग लेना है, यहाँ पर नौ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन के लिए। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच का भी ले सकते हैं। चेस्ट की लाइन यहाँ पर बना लेंगे, आधा इंच बाहर की तरफ लेते हुए मार्किंग करेंगे। नीचे कमर का मेजरमेंट लेंगे, कमर तीस इंच है, उसका चौथा भाग लेंगे साढ़े सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है मैंने कमर के प्लेट्स के लिए। आर्म होल की गोलाई इस तरीके से यहाँ पर कर लेंगे। मार्किंग पूरा करने के बाद इसे कट करेंगे। बैक पार्ट मैंने यहाँ पर कटिंग कर लिया है। अब मैं इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर रही हूँ। मेन कपड़े पर भी मैंने इसे कटिंग कर लिया है। अब लेना है गले का मेजरमेंट। गले की विड्थ रखी है मैंने यहाँ पर ढाई इंच की, 2.5 इंच। गले की लंबाई लेंगे टोटल साढ़े दस इंच और नीचे से नेक विड्थ लिया है मैंने तीन इंच। तो गले की लंबाई और चौड़ाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। चौकोर एक बॉक्स जैसा शेप हमने यहाँ पर बना लेना है और मटका गला ड्रॉ करना है। गले का शेप इस तरीके से यहाँ पर बना लेना है। गले का पैटर्न बनाने के बाद हमने इसे कट कर देना है। गले की कटिंग करने के बाद मैंने देखिए यहाँ पर लिया है पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड करके नीचे की तरफ रख लेना है और एज it is गले के अकॉर्डिंग मार्किंग कर लेनी है। बराबर से देखिए पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से रख लेंगे और यहाँ पर मार्क करेंगे। अब इसे हटाकर बाहर की तरफ से सवा एक से डेढ़ इंच पर आप मार्किंग कर सकते हैं और ये वाली मार्किंग हमारी बाहर की तरफ दिखेगी। अब हमने नेक को कटिंग कर लेना है, तो बराबर से लाइन के साथ साथ नेक को कट करेंगे। बाहर की तरफ से भी एक जैसा कटिंग करेंगे। ये देखिए गले की कटिंग भी मेरी हो गई है यहाँ पर। इसे मैं अटैच करूँगी अलग से कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक के साथ। तो मैंने यहाँ पर ग्रीन के साथ रेड कलर का कॉम्बिनेशन लिया है। आपकी साड़ी में और ब्लाउज़ में जो भी कलर दिया होता है उसके अकॉर्डिंग आप मार्किंग कर सकते हैं। अब देखिए हमें यहाँ पर स्टिचिंग करना है इसका। नीचे की तरफ मेन फैब्रिक को रखेंगे, ऊपर से अस्तर के कपड़े को रखते हुए यहाँ पर पिन के साथ अटैच करेंगे। और सबसे पहले सिलाई हमने गले पर लगानी है। यहाँ पर नेक के ऊपर सिलाई लगाने के बाद बाहर की तरफ से सिलाई लगाएंगे।
बाहर से भी सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। अब जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कट करके निकाल देना है। तो ये बीच का कपड़ा है, इसे भी मैं कट कर रही हूँ और साइड से भी फैब्रिक को कट कर लेंगे। पूरा ही एक्स्ट्रा फैब्रिक देखिए मैंने कट करके निकाल दिया है। इसके बाद हमने लेना है अलग से कपड़ा जिसके ऊपर हम नेक को अटैच करेंगे। तो मैंने रेड कलर का कॉटन सिल्क का फैब्रिक यहाँ पर लिया हुआ है। अब इसके ऊपर नेक को अच्छे से सेट करेंगे, पिन के साथ इसे अटैच कर देंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो एक कॉर्नर की सिलाई इस तरीके से यहाँ पर लगानी है। एक तरफ से मैंने सिलाई लगा दी है, अब दूसरी तरफ से भी सिलाई लगाएंगे। नेक के दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा दी है। अब जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कट करके निकाल देंगे। बीच में से और साइड में से पेपर पेस्टिंग के बराबर से कटिंग किया है गले के अंदर वाले भाग का, और बाहर की तरफ से हमें थोड़ा फैब्रिक रखना है इसे फोल्ड करने के लिए। अगर कपड़ा नहीं होता है तो आप फिर पेपर पेस्टिंग के साथ साथ ही कटिंग कर सकते हैं। कपड़ा छोड़ने के बाद मैंने यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा दिए हैं ताकि आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए। अब हमने नेक को फोल्ड कर लेना है और सिलाई लगा देनी है। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर दिया है। अब इसे ब्लाउज़ के साथ अटैच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने सेंटर मार्क कर लेना है। सेंटर में एक मार्किंग कर दी है नेक की भी और बैक पार्ट की भी। बैक साइड से हमें इसे रखना है और इस तरीके से पिन के साथ अटैच कर देना है। अब मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ तो एक पैर का मार्जिन लेते हुए फिनिशिंग के साथ यहाँ पर सिलाई लगाकर नेक को अटैच कर देंगे कपड़े के साथ। तो देखिए एक तरफ से मैंने सिलाई लगा दी है, अब मैं लगा रही हूँ दूसरी तरफ से। दूसरी तरफ से भी मैंने सिलाई लगा दी है। इसके बाद हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। एक्स्ट्रा कपड़े को मैंने कट कर दिया है और पूरे ही नेक के ऊपर छोटे छोटे कट लगा देने हैं। ये कट लगाने से जो गला है वो बहुत ही अच्छी तरीके से पलट जाता है। अब इसे अंदर की तरफ कर लेंगे और एक सिलाई ऊपर से लगा देंगे फिनिशिंग के साथ। गले को पलट के सीधी तरफ करेंगे और हाथ से अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे कपड़े को।
गले की दूसरी तरफ से भी सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे और इसके बाद लगाएंगे गले के ऊपर पाइपिंग। पाइपिंग के लिए मैंने क्रॉस पट्टी तैयार की हुई है। पट्टी को नीचे की तरफ सीधा करके रखेंगे। ये क्रॉस पट्टी लिया है गले में लगाने के लिए और यहाँ पर कॉर्नर की एक सिलाई लगाते हुए पट्टी को अटैच करना है हमें गले के ऊपर इस तरीके से। पट्टी को नीचे की तरफ रखेंगे और ऊपर रखा है बैक पार्ट और इस तरीके से कॉर्नर की सिलाई लगाते हुए पट्टी को अटैच करना है। एक्स्ट्रा पट्टी को कट करके निकाल देंगे। आप इसे पलटा कर पट्टी के ऊपर छोटे-छोटे कट लगाएंगे ताकि पट्टी आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए। अब हमने इसका पाइपिंग फोल्ड कर लेना है, तो पट्टी को अंदर की तरफ करते जाएंगे और पाइपिंग बनाते जाएंगे यहाँ पर इस तरीके से। पाइपिंग बनाकर मैंने इसे तैयार कर लिया है। अब देखिए मैंने यहाँ पर चौकोर कपड़ा लिया है जिसकी लंबाई चौड़ाई तीन इंच की है और इस पैटर्न के हमने ट्रायंगल शेप में इसे फोल्ड कर लेना है। सभी पैटर्न इसी तरीके से तैयार कर लेंगे एक एक करके और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देंगे। सभी पैटर्न्स मैंने यहाँ पर तैयार कर लिए हैं। इसके बाद मैं इसे लगा रही हूँ ब्लाउज़ के ऊपर। तो गले के यहाँ से इसे इस तरीके से रखना है गले के पास में और सिलाई लगाकर इसे अटैच करते जाना है। सभी पैटर्न को हम एक एक करके यहाँ पर अटैच कर देंगे। ये देखिए सभी पैटर्न मैंने नेक के ऊपर अटैच कर दिए हैं। अब इसका एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके निकालना है, तो इस तरीके से आपको धीरे-धीरे फैब्रिक को कट करना है। ट्रायंगल जो हमने लगाए हैं इसका फैब्रिक आपको कट करना है। ध्यान रखिएगा नीचे ब्लाउज़ का फैब्रिक कट ना हो। सारा ही एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने कट करके निकाल दिया है। अब देखिए जो पेपर पेस्टिंग निकला था गले के बीच में से, इसका पैटर्न कट कर लेंगे और न्यूज़पेपर के ऊपर रखकर इसे बढ़ाकर कट कर लेंगे। इसके ऊपर हमें डिज़ाइन बनाना है पट्टी के साथ में, तो इस तरीके से इसे मैंने कट कर दिया है। और इसके बाद पट्टी एक यहाँ पर जो पट्टी हमने बनाई हुई है इसे अटैच करना है। ये देखिए दो इंच की पट्टी लेकर डबल फोल्ड करेंगे और पट्टियों को यहाँ पर अटैच कर देंगे। तो मैं टोटल एक तरफ तीन पट्टी अटैच कर रही हूँ, आप चार या दो भी कर सकते हैं।
तो तीन पट्टियाँ मैंने देखी यहाँ पर अटैच कर ली हैं। पट्टियों के दोनों तरफ सिलाई लगाएंगे और अब हमने इस तरफ से भी पट्टियों को लगा लेना है। अब इसके सेंटर में मैं डोरी के साथ यहाँ पर डिज़ाइन बना रही हूँ। तो डोरी को इस तरीके से रखेंगे और क्रॉस में करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। यहाँ पर अच्छे से डोरी को ऊपर की तरफ से पक्का कर देना है और क्रॉस करते जाना है और सिलाई यहाँ पर लगाते जाना है। इसके बाद मैंने चौकोर कपड़े लिए हैं इसकी लटकन बनाने के लिए। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर लटकन बना लेंगे। दोनों पैटर्न में लटकन बनाकर तैयार कर लेंगे। पैटर्न मेरा तैयार हो गया है ब्लाउज़ पे अटैच करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए सेंटर में इसे इस तरीके से रख लेना है और दोनों तरफ से बराबर करते हुए पिन के साथ पहले अटैच करेंगे, इसके बाद ही सिलाई लगाएंगे। तो मैंने इसे पिन के साथ अटैच कर दिया है और अब सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से सिलाई लगा देनी है पाइपिंग के कॉर्नर पे। अब देखिए यहाँ पर हमने सेंटर से कपड़े को फोल्ड करना है और चार इंच की लंबाई में प्लेट्स लगानी है दोनों ही तरफ। कमर में प्लेट्स यहाँ पर लगा लेंगे और नीचे की तरफ कमर पट्टी भी अटैच कर देंगे। कमर पट्टी को एक तरफ से फोल्ड कर लेना है, नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टी को अटैच कर लेना है। अब एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेंगे, फिर इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। तो इतना पार्ट देखिए मेरा तैयार हो गया है। अब मैं यहाँ पर लेस अटैच कर रही हूँ। तो गले के यहाँ पर हमने इस तरीके से लेस लगा लेनी है। गले के दूसरे भाग पर भी लेस अटैच कर देंगे। अब मैं यहाँ पर मोती अटैच कर रही हूँ। तो ये जो ट्रायंगल शेप के पैटर्न हमने लगाए हैं, एक एक करके यहाँ पर छोटे साइज़ में मोती अटैच करेंगे।
मोती मैंने अटैच कर दिए हैं। इसके बाद ये जो पेपर है इसे हमने निकाल देना है और इसी के साथ ये नेक डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।